छींक कहते हैं किसी कारणवश व्यक्ति की नाक से तीव्र वेग के साथ हवा के निकलने को। इसमें अनेक लाभ हैं जिन्हें आधुनिक चिकित्सा ने सिद्ध किया है। छींकने के कुछ धार्मिक प्रावधान एवं शरई शिष्टाचार हैं। उनमें से एक यह है कि अल्लाह ताला छींकने को पसंद करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सर्वोच्च अल्लाह छींकने को पसंद करता है। सुन्नत में छींक के बाद प्रशंसा करने का वचन बताया गया है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। और इसमें अल्लाह का अपने बंदे पर महान अनुग्रह की ओर इशारा है कि उसने छींक के द्वारा अनुग्रहित करके उससे हानि को दूर कर दिया, फिर उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह कहने का विधान बनाया जिस पर उसे पुण्य दिया जाता है। तत्पश्चात खैर अर्थात भलाई की दुआ करने को कहा। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से वर्णित है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, तुम में से कोई जब छींके तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तथा इसे सुनने वाला उसका भाई अथवा दोस्त यरहमुकल्लाह कहे, और जब कोई यरहमुकल्लाह कहे तो छींकने वाला उसके उत्तर में यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम कहे। एक मुसलमान का यह अधिकार है कि जब वो छींके तथा अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो सुनने वाला उसके लिए खैर अर्थात भलाई की दुआ करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कथन है, तुम में से कोई जब छींके तथा अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो उसका अधिकार बन जाता है कि जो भी मुस्लिम इसे सुने वो यरहमुकल्लाह कहे। तथा यरहमुकल्लाह का अर्थ है कि सर्वोच्च अल्लाह इसे तुम्हारे लिए जारी रखे ताकि तुम स्वस्थ रहो। यदि कोई यरहमुकल्लाह कहे तो छींकने वाले के लिए मुस्तहब है कि वह उसे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम कहे, किंतु जो व्यक्ति छींकने के पश्चात अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे तो उसके लिए यरहमुकल्लाह नहीं कहा जाएगा। जो छींके तथा भूलवश अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे तो वहाँ उपस्थित मुस्लिम के लिए मुस्तहब है कि उसे याद दिलाए कि वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तथा उसके उत्तर में फिर वो यरहमुकल्लाह कहे। जो व्यक्ति बार बार छींकता हो तो तीन बार यरहमुकल्लाह कहने के बाद इसे नहीं कहा जाएगा, बल्कि उससे कहा जाएगा आफाकल्लाह इन्नका मज़कूम। नमाजी यदि जुमा के खुतबा के दौरान छींके तो चुपके से अल्हम्दुलिल्लाह कहे, परंतु यदि ज़ोर से अल्हम्दुलिल्लाह कह दे तो अन्य नमाजियों के लिए जायज़ नहीं है कि वह उसके उत्तर में यरहमुकल्लाह कहे। इमाम यदि खुतबा देने के दौरान छींके एवं ज़ोर से अल्हम्दुलिल्लाह कहे और अल्हम्दुलिल्लाह कहकर चुप हो जाए तो उसके उत्तर में यरहमुकल्लाह कहने में कोई हर्ज नहीं है, किंतु ऐसा कहने के पश्चात इमाम यदि चुप ना हो बल्कि खुतबा जारी रखे तो फिर यरहमुकल्लाह नहीं कहा जाएगा। यदि कोई गैर मुस्लिम छींकने के पश्चात अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो उसे सुनने वाला मुस्लिम उससे हदाकल्लाह अथवा आफाक अल्लाह कहेगा, क्योंकि यहूदी लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास छींकने के पश्चात इस आशा में अल्हम्दुलिल्लाह कहा करते थे कि आप उन्हें यरहमुकल्लाह कहेंगे, परंतु आप उन्हें कहते यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। शौचालय में बैठा व्यक्ति यदि छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहते सुने तो उसके लिए उसका उत्तर देते हुए यरहमुकल्लाह कहना मकरूह अर्थात अप्रिय है। इसी प्रकार से शौचालय में बैठे हुए व्यक्ति के लिए छींकने के पश्चात जुबान से अल्हम्दुलिल्लाह कहना मकरूह है, परंतु उसके लिए अपने मन में ऐसा कहना जायज़ है। छींकने वाला व्यक्ति छींकते समय अपनी आवाज़ धीमी रखे तथा अल्हम्दुलिल्लाह ज़ोर से कहे और छींकते समय अपने मुख को ढांप ले ताकि उसके मुंह अथवा नाक से कोई ऐसी चीज़ ना निकले जो उसके पास बैठे हुए व्यक्ति के लिए कष्ट का कारण बने, तथा वह अपनी गर्दन को दाएं या बाएं ना घुमाए ताकि उसे हानि न पहुंचे।